पिगना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा आहाहा, मैं धनी हो गया, मैं तो धनी हो गया ओहो, और अधिक आनन्द तो तब आएगा जब श्रीधर भंडारा नहीं करा सकेगा संपूर गाउं का विश्वास उससे उठ जाएगा और यदि कोई चमतकार हुआ भी, तो भैरो स्वैम आकर उसमें बाधा उत्पन करेगा अहा, इस बार तो चित भी मेरी और पट भी मेरी मा, देखें ना, ये वस्त्र फट गया है मा, इस वस्त्र में श्रीधर काका क्या वंडारे में नहीं जाओंगा अहे, इस सुवस्त्र में जाओंगा श्रीधर काका क्या इसमें नहीं अरे, इसे फेको मत, किसी निर्धन के काम आएगी शमा याचना की आपने श्रीधर भाईया से? शमा भागूगा, और मैं उस श्रीधर थे उससे क्या लाब होगा भला? देखो, जिस कारे से गया था उससे मैं क्या लेकर की आया हूँ? ये तो वही सोन मुद्रा है जो का वीवी कालिक में बदर सकती है तभी तो शुब शुब बोल लिया करो लला जी जब भी मुख खोलते हो, कीचर ही निकलता है कुछ भी ओजल नहीं होगा सब कुछ वैसे ही रहेगा इस घर का अच्छा चाहते है ना तो शृधर भाईया के यहां भंडारे में चलिए और उनसे क्षमा मांग लीजिए मैं अपने हाथों के अपने मुखपक काली होत लूँगा किनको शृधर के घर नहीं जाओंगा और ना तुम दोलों को जाने दूँगा नैंसुग जी प्रणाम भावी नैंसुग जी मेरे वरिष्ट है उन्हें भंडारी के लिए निमंतरन देना मेरा करताव्य है शृधर काका मैं अभी बापू को बुला के लाता हूँ बापू आपको शृधर काका बुला रही है जाओ जाकर कहे दो कि मैं घर पे नहीं हूँ काका बापू ने तो कहा कि उनसे बोल दो क्यों घर पे नहीं है ये सदा मुझे जूटा के उपर मारिद करता रहता है नैन्सुक जी आप मेरे वरिष्ट है यदि आप मेरे घर बंडारे पर आएंगे तो ये मेरा स्वभाग्य होगा बंद करो इस दिखावा श्री घर बंद करो अंडारे के लिए भोज कराना होता है और इसके लिए तुमारे पास कुछ नहीं है इतना ग्यात है मुझे तो तुम्हारे इस ढोंग में खाली पतल के सामने बैठने में मुझे कोई रूची नहीं है खाली पतल क्यों होगे? अवश्य पकवान बनेंगे? कर्मे कर्मे शीरा होगा है ना काका हाँ होगा सब होगा माता की कृपा हुई तो फिर तो माता की कृपा होगी तो तेसर वाली खीर भी होगी और मेवा के साथ साथ पके हुए सुगंदी चावल भी होगे है ना श्रेदर काका माता की कृपा से ये सब कुछ होगा अच्छा, बापु आए, चाहे नए आए, माई और मेरी माँ अवश्य आएंगे काका नहीं आउंगा मैं, तो कि वहाद कुछ नहीं होगा श्रीधर, स्वयम को और गाउवालों को मूर्ख बनाना बंद करो इनके कहे का बुरा मत मानिये श्रीधर भैया हम वहाँ अवर्ष होंगे जै माता की श्रीधर के पास चावल के दाने के सिवाए बस उनका विश्वास था जिसके बल पर उन्होंने पूरे गाउव को नियोता दे दिया था माता ने चाहा, तो उनके आशिर्वाद से चावल का एक दाना पर्याप्त होगा पूरे गाउव के लिए बस मातारानी पर विश्वास रखो संभाव है, यह हमारे विश्वास की परिक्षा हो अपने विश्वास में कोई कमी मताने दो साहे तो उनी से मांगनी चाहिए, जो सक्षम हो और मातारानी से अधिक शक्षम और समर्द भला कौन हो सकता है इसलिए मैंने सब कुछ मातारानी पर छोड़ दिया है मैं तो बस मातारानी के आगे अपनी जोली पहलाओंगा जयो श्रीदाव पहलाओंगा झालाओंगा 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 जोड़ खल्ड़ युश्क उनीज़ जो बनीड़ इचिता जो बनीज़ झालाओंग कर दो कर दो अब हमें आज्या दें जय माथा की जय माथा की क्या हो क्या ना वहाँ देखू तो चाहिए ये कैसे हुआ कब हुआ चमतकार वही है ये चमतकार आरंब हो गया किन्तु ये भेरो कहा है कि जय चमतकार कि एक रांद हुआ हुआ आरंग पू झार्वी झार्वाट झार्वाट पैस्ट आरंग की आर्वाट det वांद हो गया गार्या आर्माट कि नकारात्म और दुष्टता के भाओ का आभास क्यों हुआ इसे देख कर दिव्यता का आभास क्यों हो मुझे या ये कोई दिवी पुरुष है ये कौन था जिसके इतना विशेश होने का अनुभा हुआ मुझे अवश्य ये भी उसी दिवी अलोकिक शक्ती से जुड़ा है ये व्यक्ती अवश्य ही किसी कुटिल मंसा से पहुचा है वहां मुझे शीग्र माता को सूचित करना चाहिए माता मैंने प्रभु शुरी राम को वचन दिया था मैं सदाप का कवच बनके रहूँगा माता आप इसलिए मुझे आज्या कीजिए कि मैं जाके ग्याद कर सकूँ कि वो क्या चाहता है और माता यदि वो अधर्म करना चाहता है तो मैं उसका अंत कर दूँगा समय आने पर आप उसका सामना भी कर लीजेगा शृी राम भक्त महा बली हनुमान खिंतु अभी शृी धर्भुन विश्वास से मेरी सहायता पर प्रतिक्शा कर रहा है आईए आपका स्वागत है जै माता की आईए आपका स्वागत है क्या होगा अब अतिथी भी आने लगें। आपका स्वागत है। जय महता की। आईए आपका स्वागत है। क्या हुआ सुलूचना। अत्ती आ रहे हैं। अब किन विचारों में खुई हुई है। हाईए। बैठिये। सुलूचना, इनका स्वागत कीजे। पतल विचाये। जल दीजे। सामित पतल को विचा देंगे। पहले भोजन की भी तो कुछ व्यवस्ता करने होगी न। अन्यथा खाली पतल से लोटाया। तो सभी को लगेगा। हमने उनका उफास किया है। सुलूचना, धीराज रखो। आये, बैठिये। धीराज रखो। मातानानी अवश्यपे उपाय करेंगे। जै मातागी, बैठिये। हम मुझे पूरा विश्वास है। जो भी मातानानी के प्रती निष्टा लेकर आया है। वो भोका नहीं लोटेगा। आये, बैठिये। जग हसाई तो होगी ही। श्रिधर को इस रों का फल भी भुगतना पड़ेगा तूसरों की फल की चिंता करते रोगे नाय सुख जी तू सोयम का कोई फल कैसे मिलेगा नहीं नहीं जाओगे तुन दोनों वहाँ नहीं जाओगे भंडारे का दिखावा मात्र है यहम में से वहाँ पर को उपस्टित हुआ तो लोग श्रिधर को मुझसे बड़ा पंड़ी समझेंगे और मैं नाकारा हो जाओँगा इसलिए मेरे परिवार से कोई नहीं जाएगा वहाँ पर माँ पिता जी आपको आदेश दे रही है मैं तो समझा रहा हूँ भागेवान समझा रहा हूँ तुम कैसे जा सकती हो भागेवान वस्तों ने बार बार निचा दिखाया है मुझे अच्छा तो आप नहीं आएंगे तो भूल जाएगे शीरा राजमा मेवा से बने चावल कुछ नहीं है कुछ भी तो नहीं है वहाँ अनता उसकी सुगंद तो आ जाती खाना पकता है तो आधा स्वाद तो उसकी सुगंद चाहिए आ जाता है यदि जाने का हट कर ही रही हो तो जाओ किन्तु मेरे मृत शरीर को पार करके जाओ मा ये लो आपको यहीं रहना है तो रहिए किन्तु खाली पेट रहना होगा हम तो वहाँ पर पेट भर कराएंगे या फिर अपना भोजन स्वयम बना लीजिए चलो लला सुलोचना मैं तो वही काहूंगा जो सदा कहता हूं मातारानी के घर देर है अंधेर नहीं श्रीधर जी और कितनी देर लगेगी जल तो मिल गया श्रीधर जी अब भोजन कब मिलेगा सुलोचना भाभी कब तक जल से हम संतोष करेंगे या फिर आज जल से ही पेट भरेंगे नहीं नहीं बस थोड़ी देर में भोजन भी लगेगा स्वाम अब तो सभी भोजन मांग रहे हैं क्या करेंगे चिंता मत करोते हैं मातारानी कर विश्वास रखो शक्ती आएगी इसकी सहायता के लिए आएगी किंतो वापस नहीं जा पाएगी मेरी सहायत मुलेगी मुझे भी किसी प्रकार हुआ पहुतना चाहिए जिछे मतकार हुआ तो मुझे चिपा नहीं रहना चाहिए पर यदि नहीं हुआ तो लोग इन तोलों के निंदा करेंगे और मेरा मान बढ़ेगा किंतो मुझे वहाँ सभी ने देखा तो स्रीदर बढ़ा और मैं छोटा हो जाओंगा सब स्रीदर की वाब आई करेंगे और मैं ऐसा होने नहीं दूँगा कदापी होने नहीं दूँगा मिल गया उपाए अच्छा है यहां निकट पर नहीं बैठे ये दूनों खाले था कहीं पहचान जाते मुझे मा बापू की मती मारी गई है ये सदा से ही ऐसे बुद्धी ही इन थे आज बस अपनी उंगलियां चाटते रह जाएंगे अपने अंकार का ही स्वाद लेंगे आज और हम स्वादिष्ट भोजन का ये दोनों तो यही बैठे हैं मुझे अपना इस्थान बदलना चाहिए रुकिए बैठ चाहिए भूके मत लोटिए हम अभी भोजन लगाएंगे लगता है श्रिधर जी ने हमारा समय व्यार्थ करने के लिए बुलाया है यहाँ पर हाँ श्रिधर अब भोजन नहीं परोसाना तो हम सब लोग उठकर चले जाएंगे बड़ा अपमान होगा हमारा गाउ में रह नहीं सकेंगे हम वाह आनन्द आएगा इनका अपमान देखने में तो बहुत आनन्द आएगा अब होगा चमगा यह वो परिस्ति थी है जब भक्ति के अपूठ होने का परिचय मिलेगा सबसे कोमलशन है जब विश्वास को साथ साथ सबसे कथिन होता है भोज के लिए पूरा गाउं बैठा हो घर में चावल का बस एक दाना हो और विश्वास को छोड़ कर और कोई आस ना हो तो किसी का भी विश्वास तूट सकता था किन्तु श्रीधर साधारन भक्त नहीं थे उन्होंने अपना विश्वास अटूट रखा मातरानी आज हमारी विश्वास की परिक्षा है हमें सफल करना मा भोग के लिए पतल बाट दिये हैं श्रीधर जी पतल ही बटेंगे आज यह भोजन भी मिलेगा श्रीधर जी भोजन पनवाया है ना अब विलंभ मत करो मातरानी हमारी लाज रखो अब समय आगया है कि में हस्तक शेफ गरूँ समय और अवसर दोनों निकट हैं मेरा समय अब आगया है सेना अब portkin समय आगया है प्रूब चुछ झाल मा मातारानी, उनका आभास हो रहा है मुझे कार्य की सफलता व्यक्ति के धहर्य विश्वास और सच्चाई पर निर्भर करती है